हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए ब्लॉग में। तो अभी है ना सुबह का टाइम है और सुबह सुबह यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ ढोकला बनाने की। तो यहाँ पर है ना मैं और मम्मी दोनों मिलके ही कर रहे हैं। आज है ना मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था वीडियो शूट करने का, क्योंकि दिशानी की तबीयत भी थोड़ी सी ख़राब है इसी वजह से। फिर भी मैंने थोड़ा थोड़ा करके दिखा दिया है आप लोगों को, डेली का जो रूटीन में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वही। तो यहाँ पर है ना मम्मी भी काम कर रही थी और मैं भी। तो यहाँ पर देखिए सुबह की चाय बन चुकी है और मम्मी यहाँ पर चाय निकाल रही है। तो चाय वाय पीऊँगी, फिर ढोकला बना के ढोकला भी खाना है, सबका नाश्ता भी हो जाएगा। और इधर खाना भी बन रहा था। तो यहाँ पर खाने में बन रहा था खट्टा वाला दाल। तो गर्मी का टाइम है ना, हमारे घर पे है ना बहुत ज़्यादा खट्टी दाल बनती है। फिर यहाँ पर देख सकते हो ढोकला भी बन गया है, पर ढोकला है ना मम्मी ने बनाया था। तो मम्मी है ना बहुत दिन बाद बना रही थी, तो थोड़ा सा इसका जो होता है ना इसमें बैटर थोड़ा सा कम डाला था, तो ये थोड़ा सा पतला टाइप का हो गया है, पर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था सच में। तो यहाँ पर देख सकते हो, तो सुबह सुबह थोड़ा थोड़ा सा सब लोगों ने खा लिया था, तो इससे हमारा नाश्ता हो गया।
और फिर
मम्मी ने आप लोगों ने देखा ये खट्टा वाला दाल बनाया था, बैंगन का कड़वा सब्जी बनाया था और भी कुछ कुछ बनाया था। तो चलिए बाद में देखूंगी वो सब, तो अभी तो मैं नहा धो के आ गई हूँ। तो आज है ना घर जाने की तैयारी हो रही है, क्योंकि कल है ना सुबह, मतलब सुबह भी नहीं, आज रात को ही हम लोगों को घर से निकलना है साढ़े चार बजे तक, और फिर जाके वहाँ पर रेलवे स्टेशन पहुँचना है और वहाँ पे जाके हम लोगों की छः बजे की ट्रेन है। तो इसी वजह से जल्दी जल्दी घर से निकलना भी है, कहीं ट्रेन लेट ना हो जाए, इसलिए थोड़ा सा जल्दी ही जाना है। तो वही सब कुछ पूरा तैयारी वैयारी चल रही है घर पे जाने की हम लोगों की। तो सारी पैकिंग वगैरह, कोई चीज़ छूट ना जाए, तो वही सब धीरे धीरे से मैं सुबह से पैक वैक कर रही थी। तो पापा का भी बहुत ज़्यादा मूड ख़राब था, क्योंकि मैं दिशानी को लेके जाने वाली हूँ इसी वजह से। और इधर दिशानी की भी तबीयत ख़राब हो गई है, वो है ना कुछ भी खा नहीं रही है, पी भी नहीं रही है, पानी तक नहीं पी रही है, पता नहीं क्या हुआ है। तो उसका दवाई ववाई तो चल रहा है। तो यहाँ पर है ना मैं आज का दिन भी अच्छा था, तो मेरा जो सिंदूर का डब्बा था ना, तो वो थोड़ा सा मतलब ऐसे वो लगता नहीं है, तो इसी वजह से मैंने ये नया वाला डब्बा जो है वो ख़रीदा था। तो वही मैं उसके अंदर सिंदूर को शिफ्ट कर रही थी। तो आज का दिन भी अच्छा था, तो इसीलिए मैंने सोचा कि कर लेती हूँ, तो कर भी लिया है और बस उसको भी लेके जाऊंगी और पुराना वाला यहीं पे रख के जाऊंगी। फिर यहाँ पर दिशानी के कपड़े वपड़े सूख गए थे, तो वो पैकिंग वैकिंग सारे कपड़े तो हो ही गए हैं, पर यहाँ पर कुछ कपड़े पापा के हैं, मेरे हैं, सूख के आए हैं, तो वो सब कुछ मैं फोल्ड करके रखूँगी। और दिशानी की है ना बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही है, मैं यही बोल रही थी आप लोगों के साथ। तो है ना उसको अब फिर भी मुझे लेके ही जाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी दो दो बार टिकट कैंसिल करवा चुकी हूँ और अब नहीं करवा सकती हूँ। दिशानी के पापा को जाना ही है और साथ में मुझे भी जाना है। और अभी है ना दो तीन दिन से दिशानी की तबीयत भी ख़राब है, पर क्या कर सकती हूँ, पहले दिशानी के पापा की तबीयत ख़राब हो गई है, उनका पैर जो है वो फ्रैक्चर हो गया था और फिर जाके अब दिशानी की तबीयत ख़राब है, पर मैं अब कुछ भी नहीं कर सकती, उसे मुझे लेके ही जाना है। तो यहाँ पर देखिए छोटी मोटी जो चीज़ें हैं ना मुझे लेके जाना है, रास्ते में काम आएगी तो वो सब कुछ मैं लेके जा रही हूँ। तो यहाँ पर है ना मैं दिशानी के लिए एक डब्बे में फुल्का भर रही हूँ, क्योंकि वो है ना दो चार दो चार ये खाती है, पर मेरी ड्यूटी तो मुझे करनी ही पड़ेगी, वो खाए या ना खाए, पर सब कुछ मुझे लेके जाना पड़ेगा। और तीन टाइम उसको बिठाती हूँ खाना खिलाने पर, वो खाती नहीं है वो बात अलग है, पर फिर भी मुझे तो मेरा जो ड्यूटी है वो करना ही पड़ेगा। और अभी मैं वही सोच रही हूँ कि दिशानी को भगवान करे मैं लेके जाऊँ तो उसकी तबीयत वहाँ पे सही रहे, क्योंकि अब मेरा फिर से आना पॉसिबल नहीं है। बार बार मैं यही नहीं कर सकती हूँ कि एक बार जाना एक बार आना, दिशानी के पापा को भी छुट्टियाँ नहीं मिलती है। तो यहाँ पर है ना देख सकते हो मैंने जो डायपर है ना उसका वो सब कुछ मैंने मतलब पैकेट से निकाल के रख दिया है, तो वो कम स्पेस पे मतलब आ जाएगा इसी वजह से। फिर यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में, थोड़े बहुत दोपहर में है ना मम्मी तो चली गई है शॉप पे, तो मेरा सारा काम हो गया है और दिशानी अभी सो रही थी, तो मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत इधर समटा के पूरा किचन जो है वो क्लीन करके जाती हूँ। कल इस टाइम तो मैं घर पे रहूँगी, मतलब वहीं पर जहाँ पर हम लोग रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये प्लांट मैंने लगाया है और इसमें है ना बहुत अच्छा ही ग्रोथ आया है और इसमें नई पत्तियाँ भी आ रही है और इसके नीचे से जो है इसका जड़ वो भी निकल आया है। तो मैं वही बोल रही थी मम्मी को कि इसका है ना पानी है ना टाइम टाइम पर चेंज करते रहना, तो वही सब कुछ बोल रही थी। हाँ थोड़ा बहुत तो अच्छा नहीं लगता है इतने दिन रहने के बाद है ना कहीं जाने में, फिर जाके वहाँ पे मन लगाना भी मुश्किल होता है, पर जाना तो पड़ेगा ही, आज नहीं तो कल। और वैसे भी मैं तो खैर बहुत ज़्यादा दिन ज़्यादा दिन तक रुकती हूँ, पर मेरा है ना बचपन से ही एक चीज़ है, कहीं जाने से पहले घर से अगर एक किलोमीटर भी दूर जाऊँगी ना तो उस रात तो मुझे नींद बिल्कुल नहीं आएगी और अजीब सा लगेगा। फिर जाने के बाद सही हो जाता है, पर मेरे को अजीब सी ऐसा लगता है कि बीपी ऊपर नीचे होता है मेरा। मैं सोचती हूँ कि मैं कुछ भी संभाल नहीं पाऊँगी, पर मैं सब कुछ हैंडल कर लेती हूँ टाइम पर, पर मुझे ऐसा लगता है हमेशा। तो यहाँ पर देखिए मैं बर्तन धो रही थी तो मेरा जो मूड है ना ख़राब हो रखा था, तो दिशानी के पापा है ना मुझे ऐसे मतलब चिढ़ा रहे थे कि अब जाना ही पड़ेगा ऐसे करके, तो उनका ऐसा चलता रहता है। फिर यहाँ पर देख सकते हो बर्तन मेरे तो धुल गए हैं, थोड़े बहुत ही बर्तन थे, ज़्यादा बर्तन थे भी नहीं। तो आज है ना मैं आप लोगों के साथ बहुत ही छोटा सा एक ब्लॉग शेयर कर रही हूँ, क्योंकि ना मेरा बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। ये है ना ह्यूमन नेचर है, पता नहीं किसके साथ होता है किसके साथ नहीं होता है, पर मेरे साथ बहुत होता है। मैं कहीं पे भी जाऊँ ना अगले दिन से ही मुझे ऐसा लगता है कि अच्छा नहीं लगता है, अजीब सा ऐसे खाना भी नहीं खाना होता है मेरे से, भूख भी नहीं लगती है। ये मेरे साथ बचपन से ही है। मैं घर से ना शादी से पहले भी कहीं पे भी नहीं जाती थी, ज़्यादातर मैं घर पे ही रहती थी और बस यही सारी आदतें मेरी अभी तक छूटी नहीं है। पर ये आदतें बुरी है, मैं ये सोचती हूँ इसको जल्दी जल्दी ठीक करना चाहिए, क्योंकि कब तक ये ये सब कुछ चलेगा। पर वही है। तो चलिए अभी मैं फटाफट से ये सारे काम कर लेती हूँ और फिर जाके धीरे धीरे से सारा सामान पूरा दिन तो मैं समेट ही रही हूँ और पैकिंग कर रही हूँ। पर एक बार जाने के बाद है ना सब सही हो जाएगा। पर अभी ऐसा लग रहा है बस मेन टेंशन दिशानी का ही है, वो एडजस्ट कर ले, फिर मेरा तो कुछ नहीं है, मैं तो बड़ी हूँ। फिर यहाँ पर देखिए शॉप पे आ गई थी, कुछ कुछ चीज़ें मुझे लेनी थी, वही सारा सब कुछ लेने आई थी जो मतलब यहाँ से लेके मैं वहाँ पे जाऊँगी। तो यहाँ पर नानी बैठी थी, श्रद्धा, निधि सब लोग बैठे हुए थे। सब लोग वही बोल रहे थे कि कल इस टाइम तक आप घर पे रहोगी, यही सब कुछ चल रहा था सबके दिमाग में, मेरे भी। तो किस किस को ऐसा होता है कि मतलब घर से कहीं पे, मायके से नहीं, कहीं पे भी जाने से पहले ना मतलब ऐसा अजीब सा लगता है कि भूख नहीं लगती है, तो मुझे ज़रूर बताना, मेरे साथ तो ये हमेशा होता है। फिर है ना दिशानी को यहाँ से, यहाँ पर है ना थोड़ा सा झाड़ फूक करने के लिए आई थी, क्योंकि ना मन नहीं मानता है, मतलब डॉक्टर को तो दिखाती ही हूँ, फिर भी वही माँ का मन है कि सोचते हैं कि किस चीज़ से ठीक हो जाए, तो वही सब कुछ। तो यहाँ पर देखिए आ गई हूँ मैं शाम को, उसको थोड़ा सा झाड़ फूक करके, नज़र वज़र लगी है या फिर कुछ और, तो जो लोग बिलीव करते हैं करते हैं, पर मैं तो करती हूँ। मुझे तो ये है कि बिलीव करूँ या ना करूँ, मेरी लड़की जिस चीज़ में सही हो जाए मैं उसी चीज़ को करने के लिए तैयार हूँ। फिर यहाँ पर देखिए मैं पूजा कर रही हूँ शाम के टाइम, और पूजा वूजा करके है ना अभी हम लोग कहीं निकलेंगे, मंदिर जाना है, आज मंदिर का लास्ट दिन है। तो यहाँ पर देखिए पापा है ना दिशानी के साथ मस्ती कर रहे थे, पापा का मन बिल्कुल ख़राब हो रखा है क्योंकि दिशानी चली जाएगी। पापा को है ना दिशानी के बिना बिल्कुल भी मन नहीं लगता है, और यहाँ तक कि दिशानी को भी। तो यही होता है, ज़्यादा दिन रुकने के बाद फिर दिशानी का भी इन लोगों को ही पहचानना, इन लोगों को जानना, तो वहाँ पे जाके अकेली हो जाती है तो उसको भी बेकार लगता है, पर कुछ नहीं कर सकती। उसका तबीयत ख़राब था इसी वजह से आई थी, फिर रहते रहते बहुत दिन हो गए हैं। तो अभी है ना रात का टाइम है और मैं यहाँ पर सुबह जल्दी निकलना है ना, तो इसी वजह से उसका दूध का जो डब्बा वब्बा है ना सब कुछ धो के अच्छे से रख रही हूँ गर्म पानी से। एक बार मैंने साबुन से धो लिया है, फिर गर्म पानी से उसको अच्छे से धो के फिर जाके इसको सुखा के जाऊँगी और कल सुबह जल्दी निकलना है। तो बस कल से आप लोगों को नए घर का नए ब्लॉग देखने को मिलेगा। तो अभी है ना दूध की इस बोतल को मैं अच्छे से धो के सुखा दूंगी, क्योंकि ना सुबह मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा और फिर तैयार होके जल्दी जल्दी में निकलना भी है। और मैं ना मेरी टेंशन बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, मैं सोचती हूँ कि दिशानी सही रहे, बस उसी का टेंशन मुझे हर दम लगा रहता है कि वो एडजस्ट हो जाए वहाँ पर है ना, वो बिल्कुल भी अकेली रहने की उसको क्या है बचपन से ही आदत नहीं है, वो सब लोगों के बीच में रहती है।
तो उसको है ना अकेले अकेले अच्छा भी नहीं लगता है। तो पिछली बार आप लोगों ने देखा था मैं यहाँ से दिवाली मना के गई थी और जाने के बाद बस बीस दिन ही रुक पाई थी। इक्कीसवें दिन तो मैं घर ही आ गई थी क्योंकि दिशानी का बहुत कंडीशन ख़राब था, उसने अपना खाना पीना सब कुछ छोड़ दिया था, एकदम बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब था। तो मैं उसको लेके भागी यहाँ पर आई और आने के बाद वो एकदम सही थी अभी दो महीने से, और अब जाके लास्ट में उसकी अभी फिर से तबीयत ख़राब हो गई है। तो यही चल रहा है उसके साथ भी, तो कुछ भी नहीं कर सकती हूँ, रहना तो पड़ेगा ही। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूँगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।